अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, आज हम यूनिट नंबर थ्री का टॉपिक नंबर टू पढ़ने जा रहे हैं जो कि है Role Play. और सबसे पहले हम ये देखेंगे कि Role Play होता क्या है और टीचर्स इसको किस तरीके से अपनी क्लास में इस्तेमाल कर सकते हैं। Role play, it's a very very interesting way to engage student, specially in literacy skills. और कहानियों के साथ, कैरेक्टर्स के साथ Role Play को बच्चे बहुत इंजॉय करते हैं। पर इससे पहले we have a scene in front of you. पहले हम इस सीन को देखते हैं कि ये सीन क्या है। It's a very common scene. आप लोगों ने बचपन में खुद भी ये सब कुछ किया होगा और ये आप आपके बच्चों में भी और हर नस्ल के बच्चों में भी देखते होंगे। तो go through a scene. Outdoor पे दो बच्चे खेल रहे हैं, एक का नाम अली है और एक का नाम समरा है। और दोनों बच्चे तकरीबन चार साल के हैं और ये एडवेंचर कर रहे हैं। क्या कि उनके घर के बाहर एक पार्क है और पार्क में एक रेत का और ईंटों का टीला बना हुआ है। तो वो एडवेंचर पे जा रहे हैं अपनी इमेजिनेशन में और वो समझ रहे हैं कि जो रेत का और पहाड़ बना हुआ है या रेत और ईंटों का टीला बना हुआ है वो एक बहुत बड़ा और बहुत डेंजरस पहाड़ है जिसके रास्ते बहुत मुश्किल हैं। So they both are actually pretending और वो बड़ी मेहनत से उस पहाड़ को चढ़ते हैं और पहाड़ के ऊपर जाते हैं। जब पहाड़ के ऊपर जाते हैं तो वहाँ देखते हैं कि दरख्त की टहनियाँ गिरी हुई हैं। वो उसको सीधा खड़ा कर लेते हैं और रेत पे दबाते हैं और एक दूसरे को बताते हैं कि ये बहुत डिफरेंट किस्म के लोग हैं जिन्हें हमने पहले कभी नहीं देखा। सो uh, उनमें से सामरा कहती है कि क्यों ना हम इनके लिए एक बुफे और एक बैंक्वेट का इंतज़ाम करें। अली बड़ा हैरान होता है, उसने आज से पहले बैंक्वेट का नाम कभी नहीं सुना होता। वो पूछता है समरा से कि ये क्या है? उसने कहा कि बैंक्वेट में हम बहुत मज़ेदार खाने अपने गेस्ट को खिलाते हैं, क्योंकि ये अजीबो गरीब लोग हैं जो स्टिक्स थी एक्चुअली उनकी इमेजिनेशन में वो इंटरेस्टिंग लोग हैं। तो आ, समरा का आइडिया ये है कि इनको कोई ना कोई ज़बरदस्त किस्म की फ़ीस्ट जो है सर्व की जाए। सो, अब वहाँ फ़ीस्ट कहाँ से आएगी? आ, दोनों बच्चों ने दरख्तों के पत्ते चुने जो कि सूखे हुए थे, उनको प्लेट बनाया और जो वहाँ फूल थे, फल थे और डिफरेंट चीज़ें दरख्तों से गिरी हुई थी उनको खाना और बारबेक्यू बना के सर्व किया और प्रिटेंड किया कि ये बारबेक्यू है, ये मीट है और उनको उन पत्तों में सर्व किया गया। सो फोर्टी फाइव मिनट तक ये दोनों बच्चे ये तमाम इमेजिनरी एक्टिविटीज़ करते रहे और इसके साथ साथ वो दोनों कॉन्टीन्यूसली एक दूसरे से बातें करते रहे। सवाल ये पैदा है कि वो क्या कर रहे हैं? Definitely they are doing a pretend play और they are actually doing a role play. दोनों कोई ना कोई रोल निभा रहे हैं और उस रोल को बारे में जितनी इन्फॉर्मेशन उनके माइंड में है उसको प्रिटेंड करके जो भी चीज़ें अवेलेबल हैं उनके साथ इमेजिन कर रहे हैं और अपनी कहानी बिल्डअप कर रहे हैं। सो, uh, हमारे पास जो एक्टिविटीज़ होती हैं uh, उसको हम फोकस करते हैं लर्निंग ऑब्जेक्टिव के साथ। और इम्पॉर्टेंट uh, चीज़ यहाँ पे ये आती है कि आप जब भी Role Play देखते हैं या इस किस्म की uh, बच्चों को खेलते हुए देखते हैं तो we have a concept over here that is known as shared sustained thinking, group sustained thinking. इसका मतलब ये है कि दो तीन बच्चे ग्रुप में खेल रहे हैं और वो खेल को बना रहे हैं, और इसका मतलब ये है कि वो शेयर कर रहे हैं जो कुछ उनके दिमाग में चल रहा है, और plot after plot, scene after scene, imagination after imagination कहानी चलती चली जा रही है। सो, अली और समरा बुनियादी तौर पे आ, वो अपना यूनिक जो नॉलेज है वो शेयर कर रहे हैं और अपनी इमेजिनेशन में इस कहानी को, इस पूरे खेल को बिल्डअप करते जा रहे हैं। सो, उसके अंदर उनकी बहुत सी आपको परफॉर्मेंस के अंदर ऐसी स्किल्स नज़र आएंगी जो कि बड़ी सोफिस्टिकेटेड स्किल्स हैं, जिनको हम सोशल एबिलिटीज़ कहते हैं, कॉपरेशन है, प्लानिंग है और किस तरीके से कम्युनिकेट करना है एक दूसरे से। जब हम Role Play को डिफ़ाइन करने जाते हैं तो जब भी हम कोई प्ले का नाम लेते हैं तो डेफिनेटली ये वो एक्सपीरियंसेस हैं, कॉन्सेप्ट हैं, स्टोरीज़ हैं जो बच्चे जो हैं डिफरेंट किस्म की इन तमाम चीज़ों को अपने प्ले के अंदर इस्तेमाल करते हैं। इमेजिनेशन जो है it is a very very fundamental factor in a role play. उसके अंदर वो ये बताते हैं कि वो अपनी दुनिया को कैसे समझ रहे हैं या वो इस दुनिया के बारे में क्या जानते हैं जो उनके इर्द गिर्द है, या उसे कैसे अंडरस्टैंड कर रहे हैं। और Role Play जो है बिल्कुल इंडोर भी हो सकता है, आउटडोर भी हो सकता है। अगर Role Play के लिए कुछ इस किस्म के एरियाज़ हों जिनके अंदर आर्चीज़ हों, कर्टन्स लगे हों और उसमें आपको थोड़ा बच्चे को तन्हाई का एहसास हो, तो बच्चे अपनी तन्हाई में, उन आर्चेज़ में, आ, उन नूक्स के अंदर बहुत अच्छे तरीके से इमेजिनेटिव प्ले कर सकते हैं और करैक्टर बन के खुद ब खुद ही अपने डायलॉग्स क्रिएट कर सकते हैं। और ये तमाम जो डेकोरेशन है ये आप बिल्कुल रिसाइकल मटेरियल से भी बना सकते हैं, बॉक्सेस से भी बना सकते हैं, या आप इन्हें ख़रीद भी सकते हैं, मल्टीपल चीज़ों को भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आ, एक चीज़ जो बहुत इंपॉर्टेंट है वो ये है कि Role Play के अंदर हम बुनियादी तौर पे या तो किसी करेक्टर को आ, अपने ऊपर तारी कर लेते हैं या हम खुद किसी दूसरी दुनिया में पहुंच जाते हैं और उसको इमेजिन करके वहाँ हमने क्या करना है हम वो डिस्क्राइब कर लेते हैं। जब Role Play हम प्लान आउट कर रहे होते हैं तो हमारे पास दो इंपॉर्टेंट चीज़ें आती हैं जिसको हम देख सकते हैं। इमेजिनरी पीपल, हम बच्चों के साथ इस किस्म का Role Play कर सकते हैं कि वो जज बन जाएं, प्रेसिडेंट बन जाएं, क्वीन बन जाएं या कोई सेलिब्रिटी बन जाएं।
बच्चे जो हैं बहुत ही आसानी से दूसरों के जो परसेप्शन और व्यू पॉइंट हैं उसे अडॉप्ट कर लेते हैं। Role Play में दो ग्रुप्स, अपोजिंग ग्रुप आमने सामने बच्चों के बैठ सकते हैं और डायलॉग्स कर सकते हैं और अपनी पॉइंट ऑफ व्यू और जस्टिफिकेशन दे सकते हैं। इमेजिनरी सर्कमस्टेंसेस भी हो सकती हैं। अ वैरायटी ऑफ कॉन्टेक्स्ट है जिसके अंदर हम बच्चों को एंगेज कर सकते हैं, प्रैक्टिस करा सकते हैं कि आप इस सिचुएशन में आप ज़रा Role Play करके देखें। जैसे आप रेस्टोरेंट में हैं और आप वेटर हैं तो आप कैसे सर्व करेंगे, कैसे मेन्यू बताएंगे, कैसे लिखेंगे, कैसे कम्युनिकेट करेंगे। अगर आप एयरपोर्ट पे हैं तो आप कैसे चेक इन करेंगे या चेक आउट करेंगे। तो दीज आर डिफरेंट वेज बच्चे बहुत सिंपल थीम से कॉम्प्लिकेटेड थीम तक Role Play करते हैं। सो, क्यों करवाना चाहिए? नंबर वन कि लर्निंग का बेस्ट तरीक़ेकार ये है कि वो इंगेजिंग हो, मेमोरेबल हो, एक्साइटिंग हो, इंस्पायरिंग हो। और हम इस तरीके से उन बच्चों को अपॉर्चुनिटीज़ देते हैं जो क्लास में खामोश बैठे होते हैं और ज़्यादा कम्युनिकेट नहीं करते। सो Role Play में वो भी पार्टिसिपेट करते हैं और उनकी भी कम्युनिकेशन स्किल जो है वो डेवलप होती है। स्टूडेंट रिहर्सल करते हैं, प्रैक्टिस करते हैं अपनी स्पोकन स्किल्स की आ, और वो क्रिएट करते हैं सिनेरियो रियल वर्ल्ड सिचुएशन के अंदर। That is such a amazing imagination and definitely a very creative activity. Definitely role play के अंदर गलतियाँ तो होंगी जब हम बच्चों के साथ काम कर रहे हैं, और उस पर हमें बहुत परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। उस पर हमें एक्सपेक्ट करना चाहिए कि बच्चे हैं तो गलतियाँ होंगी और जब तक गलती नहीं करेंगे तो वो सीखेंगे नहीं।